हेलो एवरीवन, आज क्लास में एक्सरसाइज ex.11.1 के क्वेश्चन नंबर फोर्थ को डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हमारा गिवन क्वेश्चन है, construct the following angles and verify by measuring them by a protractor. देखिए इस क्वेश्चन में आपके जो एंगल्स दे रखे हैं इनको आपको कंस्ट्रक्ट करके दिखाना है और बाद में इन्हें वेरीफाई भी करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे हम। सबसे पहले सर, सबसे पहले आप अपनी मर्जी से कोई भी एक लेंथ लेके एक रे को ड्रॉ करिए, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। इसके बाद आप अपने कंपास का यूज़ करिए और आपको अपने कंपास की लेंथ इतनी रखनी कि ज़्यादा बड़ी नहीं रखनी, ज़्यादा छोटी नहीं रखनी, जितनी आपको कन्वीनियंट सही लगे उतनी आप रखिएगा। फिर आप अपने कंपास की निडल को इसके इनिशियल पॉइंट पे रखिए और एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर दीजिए कुछ इस तरह से। इस रे का आप कुछ नाम दे दीजिए, जैसे कि मैं इसका नाम ए बी दे देता हूँ। जहाँ पे इसने इस रे को कट किया है इसका नाम है सी दे देता हूँ। अब दोबारा से आप अपने कंपास को लीजिए, बस ध्यान ये रखिए कि आपको अपने कंपास की लेंथ चेंज नहीं करनी है, आपको कंपास की जो लेंथ है वो बिल्कुल सेम रखनी है जैसा अभी आपने आर्क ड्रॉ करा था। अगर आप कंपास की लेंथ को चेंज कर देंगे तो यहाँ पे आपका एंगल जो है परफेक्ट नहीं आएगा, उसमें थोड़ी दिक्कत आ सकती है। अब आप अपने कंपास के निडल को सी पॉइंट पे रख के जो इसकी मेन आर्क है, जो प्रीवियस आर्क थी, इस पर एक आर्क लगा दीजिए कुछ ऐसे, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ आर्क पे इस निडल को रख के दोबारा से एक आर्क लगा दीजिए इसी आर्क पे इस तरह से, और यहाँ टॉप पे भी एक आर्क लगा दीजिए दोनों पॉइंट्स से। देखिए ये आप लोगों ने इतना स्टेप्स आप लोग जानते होंगे क्योंकि 90 डिग्री का जब हम लोग एंगल ड्रॉ कर रहे थे तब हम लोगों ने इसे देखा था। यहाँ पे आप इन आर्क्स का नाम दे दीजिए, जैसे ये सी पॉइंट है तो हम ऐसे डी कह देता हूँ, इस पॉइंट को आप ई कह दीजिए और ये वाले पॉइंट को एफ कह दी कह दीजिए। अब आप ए एफ और ए डी को ज्वाइन कर दीजिए, जैसे कि मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ, ध्यान से करिएगा। यहाँ पे ए एफ ये आपने ज्वाइन कर दिया और ए डी इस वाले पॉइंट को इस तरह से आप ज्वाइन कर दीजिए। ये आपका 90 डिग्री का एंगल है, ये आपका 60 डिग्री का एंगल है। हमें रिक्वायरमेंट किसकी है, हमें 75 डिग्री का एंगल चाहिए फर्स्ट पार्ट में। तो 75 डिग्री के एंगल के लिए आपको क्या करना होगा, जो 90 डिग्री का एंगल है और 60 डिग्री का एंगल है, इन दोनों एंगल्स को आप बाइसेक्ट कर दीजिए तो आपका 75 डिग्री का एंगल आ जाएगा। ओके, देखिए जैसे कि मैं यहाँ करने जा रहा हूँ, यहाँ पे आपको डी पॉइंट पे अपनी निडल को रखना है, कंपास के निडल को, और एक टॉप पे एक आर्क लगा दीजिए। वैसे ही अगर आप यहाँ पे रखेंगे, इस पॉइंट का आप कुछ नाम दे दीजिए, मैं यहाँ दे देता हूँ इसे जी। ये जो ए एफ है जहाँ पे मेन आर्क को कट कर रहा है, इसका नाम मैंने जी दे दिया है। अब आपको कुछ नहीं करना है, जी पॉइंट पे अपनी कंपास को निडल को रखिए और एक आर्क लगा दीजिए इस तरह से। जहाँ पे ये दोनों इंटरसेक्ट करें इसे फिर दोबारा ए से ज्वाइन कर दीजिए।
ध्यान से इस तरह से कुछ, ठीक है। और इस आर्क का भी हम लोग नाम दे देते हैं एच, ओके। तो इस तरह से आप यहाँ पे 75 डिग्री का एंगल जो है इस तरह से आप कंस्ट्रक्ट करेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन में कहा गया था आपको उसको वेरीफाई भी करना है, तो वेरीफाई करने के लिए आप एक प्रोटेक्टर अपना ले लीजिए और उसको चेक कर लीजिए। जैसे कि इस तरह से आपका 90 जा रहा है, 120 जा रहा है, ये थोड़ा 75 से थोड़ा सा नीचे रह गया, मेरे से कुछ मिस्टेक हो गई होगी, लेकिन अगर आप इसे अच्छे से परफेक्टली बनाएंगे तो ये 75 ही जाएगा। ये आई थिंक 74 डिग्री कुछ जा रहा है अगर आप देखेंगे ध्यान से तो, ठीक है। तो इस तरह से आपको वेरीफाई भी करना है। अब इसके स्टेप्स की बात कर लेते हैं। ये हो जाएंगे आपके steps of construction. Steps of construction में बस आपको यही बताना होता है कि कैसे आपने इस एंगल को कंस्ट्रक्ट करा है। तो आप यहाँ से एक रेफरेंस ले सकते हैं, इसको कोई रटने की जरूरत नहीं है, आप अपनी लैंग्वेज में भी इसे लिख सकते हैं, ठीक है। मैं बस यहाँ पे एक रेफरेंस देना चाहता था। चलिए अब सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड पार्ट में आपको 105 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो इसके लिए भी सबसे पहले हमें एक रे तो लेनी ही होगी। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक रे ले ली। इस रे का आप कुछ नाम दे दीजिए, मैं जैसे इसका नाम ए बी दे देता हूँ, ओके। अब आप अपने कंपास का यूज़ करिए। कंपास की लेंथ आप इतनी लीजिएगा, मतलब ज़्यादा बड़ी नहीं ज़्यादा छोटी नहीं, एक कन्वीनियंट लेंथ जो जिसे हम कहते हैं वैसे लीजिएगा। और इसके इनिशियल पॉइंट ए पे रखिएगा इसके कंपास के नीडल को, कुछ इस तरह से, ये देखिए, ठीक है। जिस पॉइंट पे ये ए बी को इंटरसेक्ट कर रहा होगा इसका आप कुछ नाम दे दीजिए, मैं सी कह देता हूँ। अब आपको कंपास की लेंथ को चेंज नहीं करना है, बिल्कुल सेम लेंथ रखनी है। और सी पॉइंट पे रख के इस मेन आर्क पे एक आर्क लगा दीजिए, वैसे ही इस पॉइंट पे रख के एक और आर्क लग जाएगी। और यहाँ टॉप पे भी, मतलब जैसे हम लोग 90 डिग्री कंस्ट्रक्ट करते हैं बिल्कुल सेम स्टेप्स करेंगे हम लोग, कोई चेंज नहीं, कुछ इस तरह से। अब इन आर्क्स का आप नाम दे दीजिए, जैसे मैं यहाँ इसको डी कह देता हूँ, इसको मैं ई कह देता हूँ, ये एफ हो जाएगा आपका, ओके। अब आप ए एफ और ए ई को ज्वाइन कर दीजिए, ये आपका ए एफ ज्वाइन हो जाएगा। इसी तरह से आप अपने ए ई को ज्वाइन कर दीजिए, ध्यान से कुछ इस तरह से। अब आप दोबारा से कंपास लीजिए, देखिए यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए 90 डिग्री का एंगल तो बन गया है, और ये जो है आपका 120 डिग्री का एंगल है यहाँ से, ठीक है। तो 90 डिग्री और 120 डिग्री, हमें ज़रूरत किसकी है, 105 डिग्री की। तो कैसे आएगा, इन दोनों एंगल्स को बाइसेक्ट करके, 90 डिग्री और 120 डिग्री। और इस पॉइंट का भी आप कुछ नाम दे दीजिए, मैं इसे जी कह देता हूँ, जहाँ पे ए एफ ने इस आर्क को, अ, कट किया था। चलिए अब कंपास का यूज़ करिए। पहले तो आप अपने कंपास के निडल को जी पॉइंट पे रखिएगा और एक आर्क ड्रॉ कर दीजिएगा।
और सेम लेंथ रखिएगा, चेंज मत करिएगा, और फिर ई पॉइंट पर रख के एक आर्क ड्रॉ कर दीजिए उसी पे, ताकि ये इंटरसेक्ट कर जाए एक दूसरे को, कुछ इस तरह से। अब आप इसको और ए पॉइंट को ज्वाइन कर दीजिए कुछ इस तरह से। और यहाँ पे इस पॉइंट का हम लोग कुछ नाम दे दीजिए, दे देते हैं। इसका नाम मैंने एच दे दिया। तो ये जो आपका रिक्वायर्ड एंगल होगा यही होगा आपका 105 डिग्री का। अब इसे चेक भी कर लेते हैं। सबसे पहले आप प्रोटेक्टर ले लीजिए और इसको वेरीफाई करने के लिए ये देखिए, ये आपका 90 डिग्री, ये 120 और जो यहाँ से जा रहा है ये आपका 105 डिग्री हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना होगा कि इसको परफेक्टली बनाना, कोई मिस्टेक मत करिएगा, क्योंकि अगर ये आप सही से नहीं करेंगे तो आपका एंगल ऊपर नीचे ज़रूर हो जाएगा। अब हम लोग स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं। ये सारे हो जाएंगे आपके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। आप देख सकते हैं अपने सामने, इनसे आप एक रेफरेंस ले सकते हैं कि कैसे आप इसके स्टेप्स लिखेंगे। ठीक है, ये कोई रटने वाली बात है नहीं, आप इसे अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। तो चलिए अब इसके थर्ड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। थर्ड पार्ट में हमें 135 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है। तो सेम स्टेप्स रहेंगे। सबसे पहले आपको एक रे लेनी होगी कुछ इस तरह से। इस रे का आप कुछ नाम दे दीजिए, ए बी दे देते हैं। अब इस ए, ये जो रे है इसको आप ए पॉइंट से थोड़ा पीछे की तरफ एक्सटेंड करिए, क्योंकि ये एंगल है 135 डिग्री, तो यहाँ कहीं पीछे बनेगा, तो इसलिए आप ए को पीछे की तरफ एक्सटेंड कर दीजिए कुछ इस तरह से। और यहाँ पे इसका नाम दे दीजिए एक्स। ये आपका ए पॉइंट हो गया, ये एक्स हो गया। अब आप अपने कंपास का यूज़ करिए और इसे ए पॉइंट पे रखिए और इस तरह से एक आर्क ड्रॉ कर दीजिए, या सेमी सर्कल कह सकते हैं। जहाँ पे ए बी को इंटरसेक्ट करें इसे आप सी कह दीजिए। और आपको अपनी लेंथ इसकी चेंज नहीं करनी, कंपास की लेंथ को चेंज नहीं करना है, और सी पॉइंट पे रख के फिर एक और आर्क लगानी है। जैसे कि मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ, अपनी कंपास के निडल को सी पे रखिएगा, इसको थोड़ा सा ध्यान से करके, और एक आर्क आपने यहाँ लगा दी। सेम इसी आर्क पे आप दोबारा से रख के एक और आर्क लगा दीजिए आप, और यहाँ टॉप पे भी, मतलब कि हम लोग सेम स्टेप फॉलो कर रहे हैं जैसे हम लोग 90 डिग्री बनाते हैं। अब इसके बाद आप लोग इन पॉइंट्स का जैसे मैं नाम दे देता हूँ, ए सी, ये डी कह दीजिए आप इसे, इसे आप ई कह दीजिए, इसे आप एफ कह दीजिए। अब आप ए एफ और ए डी को ज्वाइन कर दीजिए और ए डी को भी ज्वाइन कर दीजिए इस तरह से।
देखिए ये आप लोगों ने ज्वाइन कर दिया, ये आपके पास 90 डिग्री का एंगल, ये 60 डिग्री का एंगल। और जहाँ आपकी ए एफ ने इस मेन आर्क जो थी इसको जहाँ इंटरसेक्ट किया इसका नाम दे दीजिए जी। और जो पहली वाली आर्क थी इसने तो ए बी को सी पे इंटरसेक्ट किया था, लेकिन ये यहाँ पे भी इंटरसेक्ट कर रही है ए एक्स को, तो इसका आप नाम दे दीजिए एच, जहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रही है। अब आप दोबारा अपने कंपास का यूज़ करिए और एक आर्क आप जी से लगाइए, एक आर्क आप एच से लगाइए। और कंपास की लेंथ आपको जी एच, अगर मैं इस तरह से यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दूँ, जी और एच के बीच को ज्वाइन कर दूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जी एच मैंने ज्वाइन कर दिया, तो इसका जो हाफ होगा इससे आपको ज़्यादा लेनी है इस बार कंपास की लेंथ, ठीक है, तब जाके इंटरसेक्ट करेंगे आर्क्स। तो मैं यहाँ ले लेता हूँ, पहले आपने जी पे रखा, एक आर्क लगा दी, इसके बाद अब आप एच पे रखिए और एक दूसरी आर्क लगा दीजिए। अब आप इसे ज्वाइन कर दीजिए ए से, कुछ इस तरह से। और यहाँ पे जो आपका लास्ट जो पॉइंट था इसका नाम आप आई दे दीजिए और आप इसे आप चेक कर सकते हैं। आप अपने एक प्रोटेक्टर का यूज़ कर लीजिए और इस तरह से देखिए ये 60, ये आपका 90 और ये जो जा रहा है आपका 135। तो ये वाला एंगल हमारा परफेक्ट आया है। तो अगर आप परफेक्टली इसको स्टार्टिंग से लेके चलेंगे तो एंगल आपके एकदम परफेक्ट आएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आप लोगों को, आप लोग देख सकते हैं अपने सामने। और जहाँ तक एंगल मेजर करने की बात होती है, आप लोगों ने लोअर क्लासेस में सीखा है कि किसी प्रोटेक्टर की हेल्प से कैसे आप किसी एंगल को मेजर करते हैं। अब इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं। ये हो जाएंगे आपके इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। आप यहाँ से एक रेफरेंस ले सकते हैं। तो इस तरह से आप इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखेंगे, आपको इसमें कुछ रटने की ज़रूरत है नहीं, तो डायरेक्ट आप अपनी लैंग्वेज में से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है फिनिश हो जाता है। I hope आपके क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Please share this lecture to your classmates and make sure to subscribe this channel. Thanks for watching. Jai Hind.